नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Prithvi and I hope you are doing well. So आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ब्रह्म समाज के बारे में, साथ ही साथ हम राजा राम मोहन राय जी के बारे में भी बेसिक सी जानकारी लेंगे, क्योंकि अगर राजा राम मोहन राय जी पर हम अगर डीपली डिस्कस करने लग गए तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि एक घंटे से पहले जो है वो लेक्चर समाप्त हो जाए, क्योंकि एक बहुत बड़ी हस्ती हैं और इनकी जर्नी जो है बहुत लंबी रही थी। तो इनके बारे में अगर हम डिस्कस डीपली करने लग जाते हैं तो बहुत लंबा लेक्चर हो जाएगा हमारा। इन पर हम किसी और दिन जो है डिस्कस करेंगे। सो आज का जो हमारा मेनली जो फोकस होगा वो होगा ब्रह्म समाज पर। तो चलिए अपना डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। राजा राम मोहन राय जी का जन्म सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में कलकत्ता के हुगली जिले के राधानगर गांव में हुआ था। इनकी मृत्यु 1833 में इंग्लैंड में होती है, जिसके बारे में हम आगे देखेंगे। इनके पिता का नाम राधाकांत था। इनके जो पिता थे ना वो कट्टर हिंदू थे और जो राजा राम मोहन राय थे वो जो है एक उदारवादी विचारों वाले थे और इनका जो माइंड था, उनका जो माइंड सेट था वो कुछ अलग ही तरीके का था। इनकी माता का नाम तारणी देवी था। एक्चुअली में क्या था कि इनका इनके पिता के साथ लगातार मतभेद होते ही रहते थे। ये जो थे वो मूर्ति पूजा का विरोध करते थे और इनके पिता जो थे वो कट्टर हिंदू थे, इसलिए जो है वो इनको डांटते रहते थे कि तुम कर क्या रहे हो, तुम बोलते क्या हो, तुम जो एक ब्राह्मण परिवार से हो। एक्चुअली में जो थे वो राजा राम मोहन राय जी जो है एक ब्राह्मण परिवार से थे और इनके पिता कहते थे कि तुम ब्राह्मण परिवार से हो और तुम्हें जो है इस तरह की थिंकिंग शोभा नहीं देती, तुम्हें जो इस तरह की बातें जो है शोभा नहीं देती। तो इसी मतभेद के चक्कर में जो है राजा राम मोहन राय बहुत जल्द ही, मतलब छोटी ही उम्र में जो है घर छोड़कर जो है चले जाते हैं। और आपको पता है कि बहुत सारे ऐसे बड़ी बड़ी हस्तियाँ हुई हैं जिन्होंने जो है अपना घर जो है एक छोटी सी उम्र में ही छोड़ दिया था और वो बाद में बहुत बड़ी हस्ती बनकर जो है उभरे थे। बट ऐसा नहीं है आप घर छोड़कर मत जाना, क्योंकि घर में रहकर भी जो है बहुत बड़ी बड़ी हस्तियाँ हुई हैं। इलोन मस्क ने कभी घर नहीं छोड़ा था, ओके, अब्दुल कलाम साहब ने कभी घर नहीं छोड़ा था। सो फिर 1809 से होता क्या है कि जो राजा राम मोहन राय जी थे वो तिब्बत चले जाते हैं बौद्ध धर्म की शिक्षा लेने के लिए। तिब्बत में बौद्ध धर्म की शिक्षा लेते हैं। इन्होंने जो है ईसाई धर्म की शिक्षा ली, इन्होंने जो इस्लाम धर्म की शिक्षा ली, हिंदू धर्म तो नेचुरल सी बात है, हिंदू धर्म की शिक्षा लेते हैं बनारस में, संस्कृत की जो पढ़ाई है जो है बनारस में करते हैं। जब ये तिब्बत से वापस आते हैं तो उसके बाद इनकी शादी करवा दी, दी जाती है और इनकी जो पत्नी की होती है उनका नाम होता है उमा देवी, ठीक है। उमा देवी जो है वो राजा राम मोहन राय जी की पत्नी का नाम था। 1809 से 1814 तक जो है ब्रिटिश कंपनी के अधीन ये काम करते हैं दीवान के पद पर, मतलब ये दीवान के पद पर होते हैं ब्रिटिश कंपनी में। फिर 1814 में जो है कंपनी से क्या कर देते हैं, संन्यास ले लेते हैं, मतलब कंपनी से में जो है इस्तीफा दे देते हैं। आप सोच सकते हो कि जिस पर्सन ने इतनी सारे धर्मों के बारे में जो है रिसर्च किया, इतने सारे धर्मों के बारे में पढ़ा, वो कैसे जो है एक नौकरी कर सकता है? क्योंकि जो धर्म है वो सिखाते हैं दूसरों के लिए जीना, वो सिखाते हैं मतलब लोगों के लिए जीना, कि वो सिखाते हैं धर्म के बारे में, ठीक है। तो कैसे जो है एक पर्सन जिसने जो है इतने सारे धर्मों की के ग्रंथों के बारे में पढ़ा था, वो कैसे जो है एक पब्लिक या सोसाइटी के बारे में काम नहीं करता? क्योंकि नेचुरल सी बात थी, जो हमारे धर्म है वो सिखाते हैं हमें दूसरों लोगों के बारे में या जीना या दूसरे या सोसाइटी के बारे में कैसे काम करना या धर्म क्या होता है उसके बारे में बात करना। और एक पर्सन जो है जो इतना ज्ञानी था, इतने धर्मों का जिसने जो है अध्ययन किया था, वो एक नौकरी तो हरगिज़ नहीं कर सकता था। ये तो नेचुरली सी बात थी। जो राजा राम मोहन राय थे वो बहु बहुभाषाविद थे। ये तो इनका इस बात से पता चल जाता है जिसने जो है सभी धर्मों ग्रंथों का जो है अध्ययन किया हो तो नेचुरल सी बात है वो बहुत सारी भाषाएं जानते होंगे। ये जो है वो अरबी, फारसी, संस्कृत, अंग्रेजी, फ्रेंच, ग्रीक, लैटिन, इसके अलावा भी बहुत सारी लैंग्वेज थी जो राजा राम मोहन राय जी जानते थे। सोच सकते हो आज हम जो है हिंदी या तो इंग्लिश, ज़्यादा से ज़्यादा इंग्लिश, इन दोनों लैंग्वेज के बारे में ही जानते पाते हैं। उसके बाद तो हमारी टाइम टाइम थिस हो जाती है, ठीक है। लेकिन एक ऐसा पर्सन जो इतनी सारी लैंग्वेज के बारे में जानता था, तो सोच सकते हैं कैसा व्यक्तित्व रहा होगा इनका। राजा राम मोहन राय जी जो थे वो एकेश्वरवाद के समर्थक थे। एकेश्वर एकेश्वरवाद का मतलब होता है कि एक ही ईश्वर को मानना, मतलब इनका मानना था कि ईश्वर एक ही है, ठीक है, इनका उनका कोई रूप नहीं, वो निरंकार है, ठीक है, वो शून्य है। इन्होंने जो है मूर्ति पूजा का विरोध किया कि इनका जो किसी भी रूप में हम पूजा नहीं करेंगे या मैं पूजा नहीं करूँगा। और ये जो है जाति प्रथा, मतलब जो हमारे भारत में जो है जो कास्ट सिस्टम था और जो लोगों के बीच जो भेदभाव हो रहा था उसके अगेंस्ट में थे। सती प्रथा के तो सबसे ज़्यादा विरोध थे। एक्चुअली में हुआ क्या था कि जब ये जो है घर में थे, ठीक है, तब जो है इनके भैया का जो है, इनके ब्रदर जो थे, बड़े भाई जो थे, उनका देहांत हो जाता है। और जब उनका देहांत हो जाता है तो उनकी जो भाभी थी उनको जो है सती बनाया जाता है। जब इनके सामने जो है उनको सती बनाया जाता है तो नेचुरल सी बात है, जब आप किसी जिंदा पर्सन या जिंदा बॉडी को जलाओगे तो उस दर्द तो होगा ही है। तो उनको जब वो दर्द से चीख रही थी तो उनको देखकर जो है राजा राम मोहन राय की आंखों में पानी आ गया था। उसके बाद इन्होंने प्रण लिया था कि ये जो जितनी भी भारतीय समाज में, हिंदू समाज में, मेनली जो है हिंदू समाज में जितनी भी ये कुरीतियाँ हैं, जितनी भी ये बुराइयाँ हैं, जितने भी ये कलंक हैं, इन सबको जो है मैं ख़त्म करूँगा, मैं इसी पर जो है काम करूँगा। तो मतलब वो एक इंसिडेंट हो गया था इनके साथ, जिसके बाद जो है इन्होंने ये जो है सती प्रथा, मतलब इन्होंने मेन कहा था कि मैं सबसे पहले जो है इस कुरीति को जो दूर करूँगा, सती प्रथा को। और इसी पर काम करते हुए आगे जो है फिर लॉर्ड विलियम बेंटिक जो है इनके सहयोग से अठारह सौ उनतीस का दिन हो, अठारह सौ उनतीस का साल होता है, इसी साल जो है सती प्रथा बैन कर दी जाती है। और कोई भी अगर इस सती प्रथा को बिहेव में लाता है, व्यवहार में लाता है, तो उसे जो है मौत की सज़ा सुनाई जा सकती है। तो इन्हीं के सपोर्ट से जो है वो सती प्रथा जैसी जो कुरीतियाँ थी वो समाप्त हुई थी। एक्चुअल में सती प्रथा का स्टार्ट जो है माना जाता है कि जब जो भगवान श्री भगवान शिव थे, ठीक है, जब सती जो है वो अपने पिता के जो सभा होती है वहाँ पर शिव को नहीं बुलाया जाता है, उनके अपमान अपमान होता है, तो तब जो है वो खुद को जो जला देती है, उसे सती कहा जाता था। फिर क्या होता है, धीरे धीरे लोगों ने उसे गलती मतलब ले लिया उसका और लगातार सती माना गया, जो अपने पति के प्रति जो है सच्ची होती थी, पवित्र होती थी, और उनको जो है उनके पति के साथ ही जो है जला दिया जाता था। तो एक कुरीति जो है लोगों के द्वारा अपनाई गई थी। और राजा राम मोहन राय भी कहते थे कि हिंदू धर्म में जो है जितनी भी कुरीतियाँ हैं वो लोगों ने खुद अपनाई हुई हैं, ठीक है, वेदों में उनका कोई भी वेदों में, वेदों के द्वारा या जो भी भारतीय जो वेद हैं या उपनिषद हैं, ठीक है, उनमें इन चीज़ों के बारे में कोई भी मेंशन नहीं था, इसे जो बाद में ऐड किया गया। ओके, वे ईसाई धर्म से प्रभावित थे। जो राजा राम मोहन राय थे ना, वो ईसाई धर्म से प्रभावित थे। एक्चुअली में ऐसा नहीं था कि जो राजा राम मोहन राय थे उन्होंने ईसाई धर्म को अपना लिया। उन्होंने क्या देखा कि जो ईसाई धर्म है ना, वो जो है वो मॉडर्न थिंकिंग के ऊपर डेवलप है, मतलब वो मॉरलिटी पर ज़्यादा बात करता है। लेकिन इन्होंने ईसाई धर्म को भी नहीं छोड़ा, क्योंकि ईसाई धर्म में भी कुछ ऐसी चीज़ें थी जिनके वो अगेंस्ट में थे। एक्चुअली में बाइबल का जो है अनुवाद किया था इन्होंने, ठीक है, जिसमें इन्होंने क्या किया कि एक्चुअली बाइबल पर जो है इन्होंने 1820 में एक किताब लिखी थी जिसका नाम था दी प्रीसेप्ट्स ऑफ जीसस। उसमें जो है इन्होंने बाइबल का अनुवाद किया, जिसमें इन्होंने जो है जीसस के जो चमत्कार थे ना उसके विरुद्ध बात की और नैतिक उसमें जो इन्होंने नैतिक बातों का समावेश किया, जिससे जो इनका बहुत जो है आलोचनाएं होती हैं, ठीक है। नेचुरल सी बात है, जो दूसरे धर्मों में जो कुरीतियाँ हैं उन पर जो बात करेंगे तो उनका जो उनकी आलोचना होना या उनका विरोध होना तो लाजमी है। उसके बाद एक्चुअली में जो राजा राम मोहन राय है ना, इनको बहुत सारी नामों से या बहुत सारे टाइटल दिए गए हैं, जैसे कि इनको भारतीय पुनर्जागरण का जनक कहा जाता है। मतलब जो भारतीय पुनर्जागरण के पिता किसे कहा जाता है तो राजा राम मोहन राय को। एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है कि भारत में पुनर्जागरण के जनक कौन थे या पिता कौन थे, तो राजा राम मोहन राय। आधुनिक भारत के निर्माता या आधुनिक व्यक्ति जो है किसे कहा जाता है, राजा राम मोहन राय को। राजा राम मोहन राय ने सोसाइटी में अवेयरनेस लाने के लिए, उनको एजुकेट करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी थी। इसलिए जो है भारतीय पत्रकारिता के अग्रदूत जो है वो राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। इनके द्वारा 1821 में बंगाली भाषा में अपनी पहली पत्रिका संवाद कौमुदी, एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है कि संवाद कौमुदी को किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता था, तो राजा राम मोहन राय के द्वारा। इन्होंने 1821 में संवाद कौमुदी लिखी, वो बंगाली लैंग्वेज में थी। ये लैंग्वेज भी पूछी जा सकती है आपसे, बंगाली लैंग्वेज में थी। 1821 में ही इन्होंने फारसी में मिराद उल अखबार का प्रकाशन किया और अंग्रेजी भाषा में इन्होंने ब्रह्मनिकल मैगजीन का जो है प्रकाशन किया। मतलब बहुत सारी ऐसी मैगजीन थी, बहुत सारी ऐसी न्यूज़पेपर थे जिनको जो है राजा राम मोहन राय के द्वारा जो है लिखा जाता था, इनके द्वारा जो है उन्हें प्रकाशित किया जाता था। राजा राम मोहन राय ने बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूशन स्थापित किए थे, जैसे कि 1800 गाइज यहाँ पर एक्चुअली में क्या होता है कि किताबों में दो डेट दी गई होती है, 1814 और 1815, लेकिन यहाँ पर आप 1814 नहीं करोगे। आत्मीय सभा की जो स्थापना राजा राम मोहन राय ने की थी वो की थी 1815 में, ठीक है। इस डेट को याद रखना और बहुत बार यहाँ से कोई ये जो स्लाइड है मेरी, इसको जो आप टिप ऑफ टंग याद रखना, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं। मतलब एक टेस्ट को छोड़कर नेक्स्ट जो टेस्ट होगा उसमें क्वेश्चन आता ही आता है। 1815 में आत्मीय सभा की स्थापना की गई। 1816 में वेदांत कॉलेज की स्थापना की गई। 1816 में हिंदू कॉलेज की स्थापना जो है राजा राम मोहन राय ने डच अधिकारी घड़ी साज डेविड हेयर, इनका पूरा नाम घड़ी साज डेविड हेयर था, उनके सहयोग से की थी। एक्चुअली में वहाँ से एग्जाम में पूछा जा सकता है कि 1816 में हिंदू कॉलेज की स्थापना घड़ी साज डेविड हेयर ने किसके सहयोग से की थी, तो राजा राम मोहन राय के सहयोग से। ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि 1816 में हिंदू कॉलेज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने किसके सहयोग से की थी, तो घड़ी साज है डेविड हेयर ने, मतलब आप डेविड हेयर याद रखना, ओके। 1830 में क्या होता है कि अकबर द्वितीय इनसे बहुत इंप्रेस हो रहते हैं, ठीक है, और अकबर द्वितीय के द्वारा इन्हें राजा की उपाधि दी जाती है। एक्चुअली में स्टार्टिंग में, शुरू में इनका नाम राजा नहीं होता था, राजा राम मोहन राय नहीं होता था, इनका नाम था सीधा राम मोहन राय। बाद में अकबर द्वितीय, ये मुगल बादशाह थे, मुगल सम्राट थे 1830 में, तो इनके द्वारा जो है इन्हें राजा की उपाधि दी गई। और क्वेश्चन आता है कि किन्होंने, किसने जो है राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि दी थी, तो अकबर द्वितीय ने। ये स्लाइड मेरी सबसे इंपॉर्टेंट है, ओके। 1833 में राजा राम मोहन राय की मृत्यु हो जाती है। कहाँ होती है? इंग्लैंड के ब्रिस्टल में। और आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि राजा राम मोहन राय की जो का जो मकबरा है या समाधि है वो कहाँ है, तो इंग्लैंड ऑप्शन में होगा, या इंग्लैंड नहीं हुआ तो ब्रिस्टल होगा, ओके। ज़्यादातर जो है इंग्लैंड ही होता है, ठीक है। तो 1833 में इनकी मृत्यु हो जाती है इंग्लैंड के ब्रिस्टल में, वहीं पर इनका मकबरा होता है। ये तो था राजा राम मोहन राय के बारे में। अब बात करते हैं ब्रह्म समाज के बारे में। ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय जी द्वारा 20 अगस्त 1828 को की जाती है। स्टार्टिंग में इसे ब्रह्म सभा कहा जाता है, उसके बाद जो है इसका नाम बदलकर ब्रह्म समाज रखा जाता है। ब्रह्म समाज की स्थापना का जो उद्देश्य था वो था जो हिंदू धर्म में सुधार लाना। मतलब ब्रह्म समाज जो था वो नैतिक बातों और एकेश्वरवाद पर आधारित था। मतलब ब्रह्म समाज में जो है नैतिक बातों का प्रसार किया जाता था, एकेश्वरवाद पर जो है जोर दिया जाता था। इसमें जो है बहुदेववाद का मतलब ये जो मैं बताने जा रहा हूँ ये जो है ब्रह्म समाज के, आप इनको सिद्धांत भी कह सकते हो, ओके। जो ब्रह्म समाज था वो बहुदेववाद का और मूर्ति पूजा का विरोध करता था। मतलब ब्रह्म समाज में बताया जाता था कि जो बहुदेववाद मतलब बहुत सारे देव देवी देवताओं को जो आप पूछते हो, ठीक है, वो गलत है, ठीक है। ईश्वर एक ही है, उसका एक ही रूप है, वो निरंकार है, वो शून्य है। और वो जो है मूर्ति पूजा पर विरोध का विरोध करते थे। मतलब आप किसी स्टैचू की जो है वर्शिप कर रहे हो या पूजा कर रहे हो <clears throat> तो उसका भी विरोध विरोध जो है ब्रह्म समाज करता था। बहुपत्नी प्रथा का इसके द्वारा जो इनके द्वारा मतलब ब्रह्म समाज के द्वारा जो हिंदू समाज में जो दोष थे, जो अंधविश्वास थे, जो कुरीतियाँ थी, उनको दूर करने पर जो है ब्रह्म समाज ने काम किया था। तो बहुपत्नी प्रथा का विरोध किया। सती प्रथा तो नेचुरल सी बात है, उसका तो इन्होंने सबसे ज़्यादा विरोध किया था। बाल विवाह का विरोध किया था। आपको पता है कि जो राजा राम मोहन राय थे, क्या उनको जो है सोसाइटी के या लोग जो उनके जो बाहरी लोग थे उनकी का भी विरोध झेलना पड़ा था। नेचुरल सी बात है, अगर वो जो है सोसाइटी में चेंज लाना चाहते हैं तो उनको नेचुरली सी बात है कि हर पर्सन जो भी सोसाइटी में चेंज लाना चाहेगा उसे जो है लोगों के का सामना करना पड़ेगा, उनकी आलोचनाओं का सामना करना पड़ेगा, उनकी नफ़रत का सामना करना पड़ेगा। तो हम कह सकते हैं कि जो राजा राम मोहन राय थे उनकी लाइफ जो थी वो सिंपल नहीं रही थी, साधारण नहीं रही थी। कोई किसी पर्सन को अगर आप महान अगर कोई भी पर्सन अगर वो महान बनना चाहता है तो वो ऐसे ही उसकी लाइफ कभी सिंपल नहीं हो ही नहीं सकती। तो इस ब्रह्म समाज में छुआछूत, अंधविश्वास, जातिगत भेदभाव का विरोध किया गया। जो सोसाइटी में जो छुआछूत की भावना थी, मतलब ये जो है लोअर कास्ट के लोग हैं, ठीक है, इनको नहीं छूना चाहिए, अंधविश्वास मतलब वो चीज़ें जो आपने कभी देखी नहीं उस पर विश्वास करना, जातिगत भेदभाव मतलब जो कास्ट सिस्टम है उसका विरोध किया गया ब्रह्म समाज के द्वारा। 1833 में राजा राम मोहन राय जी की मृत्यु हो जाती है। उसके बाद ब्रह्म समाज का नेतृत्व करते हैं द्वारिकानाथ टैगोर। द्वारिकानाथ टैगोर जो है के टाइम में ज़्यादा कुछ होता नहीं है। उसके बाद द्वारिकानाथ टैगोर के बाद जो आते हैं वो आते हैं देवेंद्रनाथ टैगोर। देवेंद्रनाथ टैगोर जो है रविंद्रनाथ टैगोर के पिता थे। रविंद्रनाथ टैगोर जो है, सॉरी, देवेंद्रनाथ टैगोर ने 1842 में जो है ब्रह्म समाज में शामिल हुए थे। बट इससे पहले जो थे वो देवेंद्रनाथ टैगोर ज्ञानवर्धिनी तथा तत्वबोधिनी सभा से संबंधित थे। एक्चुअली में जो ज्ञानवर्धिनी और तत्वबोधिनी सभा थी ना, वो राजा राम मोहन राय के विचारों से संबंधित थी। ये और इनका जो उद्देश्य था वो था भारत की जो प्राचीन सभ्यता एवं जो राजा राम मोहन राय के जो विचार थे उनका प्रसार करना। तत्वबोधिनी सभा की जो स्थापना हुई थी वो अठारह सौ उनतालीस में हुई थी और इसके जो सदस्य थे वो दे, देवेंद्रनाथ टैगोर थे। और तत्वबोधिनी सभा ही जो है तत्व तत्वबोधिनी पत्रकारिता का भी प्रकाशन करती थी। इन दोनों सभाओं ने के जब देवेंद्र नाथ टैगोर जो थे वो ब्रह्म समाज में शामिल हो जाते थे और उसी के साथ जो है जो ज्ञानवर्धिनी और तत्वबोधिनी सभा सभा जो होती है ना, वो दोनों जो है ब्रह्म समाज में जोड़ दी जाती है। मतलब ब्रह्म समाज में उनको का विलय किया जाता है। जैसे कि आज आप देखते होंगे कि जो बैंक है उनका विलय किया जा रहा है बैंकों में ही। सेम इसी तरह जो है उसमें जो ज्ञानवर्धिनी वो तत्वबोधिनी जो सभाएँ थी इनका जो विलय कर दिया गया ब्रह्म समाज में। और जैसे इनका विलय जो ब्रह्म समाज में कर दिया गया, ब्रह्म समाज में जो है एक नई ऊर्जा, एक नई शक्ति का प्रसार हुआ। धीरे धीरे जो ब्रह्म समाज था उसके सदस्यों की संख्या बढ़ने लगी। इसमें जो है बहुत ही बड़े बड़े पर्सन शामिल हो गए, जैसे कि ईश्वर चंद्र विद्यासागर हो गया, अश्विनी कुमार दत्त हो गया, तो बहुत बड़े महान महान विचारक जो है इससे जुड़ गए। उसके बाद क्या होता है कि जो देवेंद्र नाथ टैगोर है उनके टाइम में जो है जो ब्रह्म समाज था वो बहुत ही फेमस हो गया। इसमें जो देवेंद्र नाथ टैगोर थे इन्होंने हिंदू धर्म को सुधारने पर ध्यान केंद्रित किया तथा ब्राह्मण ब्रह्म समाज को जो है ईसाई तथा जो वेदांतिक कर्मकांड थे उनसे बचाने का प्रयास किया था। मतलब सीधा बोला जाए तो जो ब्रह्म समाज था उसमें बहुत ही सक्सेसफुली जो चलान, जो अपना नेतृत्व या अपनी जो जिम्मेदारी जो निभाई थी देवेंद्र नाथ टैगोर ने, जिसका उद्देश्य राजा राम, सॉरी ये तो मैंने आपको बता दिया। अब ब्रह्म समाज में एंट्री होती है एक ऐसे पर्सन की जो बहुत ही उदारवादी थे, नाम था केशव चंद्र सेन। केशव चंद्र सेन जी अठारह सौ अट्ठावन में जो है ब्रह्म समाज में शामिल होते हैं। अठारह सौ अट्ठावन में जो है ब्रह्म समाज का नेतृत्व करते हैं। द्वारिकानाथ टैगोर ने उन्हें ब्रह्म समाज के आचार्य का पद दिया था, मतलब उन्हें जो है आचार्य के पद पर नियुक्त किया था। जो केशव चंद्र सेन जी थे वो बहुत ही उदारवादी विचारों वाले थे, मतलब बहुत ही नर्म विचारों वाले थे। इनके अंदर जो कट्टरता का कोई भी भावना, मतलब सभी धर्मों के प्रति जो है वो बिल्कुल उदारवादी थे। इन्होंने ब्रह्म समाज जो है इनके अधीन, मतलब केशव चंद्र सेन के अधीन जो है ब्रह्म समाज बहुत ही अत्यंत लोकप्रिय हुआ था। मतलब सबसे ज़्यादा अगर लोकप्रिय अगर ब्रह्म समाज हुआ था तो केशव चंद्र सेन के ही अधीन नेतृत्व में, इनके ही नेतृत्व में ये साउथ में जो इसकी शाखाएं खोली गई, पंजाब वाले रीजन में जो इसकी शाखाएं खोली थी, मतलब बहुत ही ज़्यादा ह्यूज लेवल पर जो है ब्रह्म समाज जो है सेपरेट होता है, मतलब फैलता है। फिर क्या होता है कि धीरे धीरे जो है जो हमारे केशव चंद्र सेन हैं वो बहुत ही उदार, ज़्यादा ही उदारवादी हो जाते हैं। इनके द्वारा क्या किया जाता है, जो अंतर्राष्ट्रीयकरण किया जाता है ब्रह्म समाज का, जो समाज में जो सभी धर्म हैं उनकी शिक्षाएं तथा जो अंतर्राष्ट्रीय जो विवाह, विवाह होते हैं, ठीक है, उनको प्रोत्साहन करने जैसे मुद्दों पर जो है केशव चंद्र सेन ने जो है बल दिया था। मतलब ये जो थे केशव चंद्र सेन जो थे ना, इन्होंने ब्रह्म समाज में वे सभी धर्मीय शिक्षाएं देने शुरू कर दी, वे सभी जो अंधविश्वास थे वे सारी चीज़ें जो इन्होंने ब्रह्म समाज में ऐड करना शुरू कर दी थी, जिससे जो इनमें और देवेंद्रनाथ टैगोर में मतभेद हो जाता है। केशव चंद्र सेन और देवेंद्रनाथ टैगोर के बीच मतभेद होने के बाद केशव चंद्र सेन को देवेंद्रनाथ टैगोर जो है वो आचार्य के पद से हटा देते हैं। बट ये वो दौर होता है जब केशव चंद्र सेन बहुत ही फेमस हो चुके थे। इसके बाद क्या होता है कि अठारह सौ पैंसठ में ब्रह्म समाज में क्या हो जाती है, फूट पड़ जाती है, मतलब ब्रह्म समाज है वो टूट जाता है। और अठारह सौ छियासठ में केशव चंद्र सेन ब्रह्म समाज से अलग एक और ब्रह्म समाज की स्थापना करते हैं जिसका नाम होता है भारतीय ब्रह्म समाज। भारतीय ब्रह्म समाज की स्थापना करते ही दो समाजों की स्थापना हो जाती है। मतलब ब्रह्म समाज ओरिजिनल जो ब्रह्म समाज है उसका अस्तित्व खतरे में होता है। मतलब जो है ब्रह्म समाज जो होता है हमारा ओरिजिनल जो ब्रह्म समाज हम जिसे कहेंगे वो जो है बन जाता है आदि ब्रह्म समाज। ध्यान से सुना, जो ब्रह्म समाज है वो अठारह सौ छियासठ में बन जाता है आदि ब्रह्म समाज, और केशव चंद्र सेन जो समाज ब्रह्म समाज की स्थापना करते हैं उसे कहते हैं हम भारतीय ब्रह्म समाज। ओके, उसके बाद धीरे धीरे भारतीय ब्रह्म समाज भी काम कर रहा होता है और यहाँ पर फिर से केशव चंद्र सेन के प्रति जो है केशव चंद्र सेन जो है कुछ ऐसा कर बैठते हैं जिससे भारतीय ब्रह्म समाज फिर से टूट जाता है। एक्चुअली में होता क्या है कि अठारह सौ अठहत्तर के आसपास आते आते जो केशव चंद्र सेन है वो अपनी तेरह वर्ष की बेटी की, मतलब उनकी जो पुत्री होती है वो तेरह वर्ष की होती है, उसका विवाह जो है कूच बिहार के राजा से करवा देते हैं। इससे कोई बड़ा मुद्दा तो है, है नहीं, लेकिन बात तब उठती है जब जो है केशव चंद्र सेन जो है अपनी बेटी का विवाह जो है वैदिक कर्मकांडों से करवाते हैं, तो इससे जो है उनके साथी उनका विरोध करने लग जाते हैं। एक्चुअली में उसके साथी कहते हैं कि आप जो है दूसरों को संदेश देते हो ब्रह्म समाज के थ्रू कि जो धर्मों में जो अंधविश्वास वगैरह है उनको नहीं मानना चाहिए, वैसा वैसा, ठीक है। तो जिसकी वजह से उनके साथियों के द्वारा इनका विरोध किया जाता है और उसके बाद जो केशव चंद्र सेन है वो अलग हो जाते हैं भारतीय ब्रह्म समाज से और वो वो करते हैं स्थापना 1878 में साधारण ब्रह्म समाज की। और साधारण ब्रह्म समाज की स्थापना के बाद जो केशव चंद्र सेन है वो धीरे धीरे जो है इतिहास के अंधकार में खो जाते हैं। सो आपने देखा कि किस तरह जो है ब्रह्म समाज आगे टूटता जाता है। उसके बाद जो है ब्रह्म समाज टूटता है आदि ब्रह्म समाज और भारतीय ब्रह्म समाज में। जो केशव चंद्र सेन के सपोर्टर होते हैं वो चले जाते हैं ब्रह्म समाज में, और जो देवेंद्र नाथ टैगोर के सपोर्टर होते हैं वो रहते हैं आदि समाज में। उसके बाद भारतीय ब्रह्म समाज टूट जाता है, भारतीय ब्रह्म समाज टूटता है साधारण ब्रह्म समाज में। साधारण ब्रह्म समाज जो है वो केशव चंद्र सेन के द्वारा 1878 में स्थापित किया जाता है। और इस तरह जो है आगे को जो ब्रह्म समाज है उसका अस्तित्व धीरे धीरे टूटता चला जाता है। सो गाइस, ये था हमारा ब्रह्म समाज। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ब्रह्म समाज की स्थापना कब की गई थी, तो आपका क्या आंसर होगा मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। सो इस वीडियो में बस इतना ही गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।